हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो ये बयान है द्रौपदी मुर्मू जो झारखंड के राज्यपाल हैं। तो क्या है, जेपीएससी में बैठे लोग लगा रहे हैं शिक्षक बहाली में अड़ंगा। तो ये कहाँ कहा इन्होंने, देवघर कॉलेज में युवा महोत्सव में कहा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूले। तो क्या है पूरा मामला देखते हैं। तो राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि राज्य के विश्वविद्यालय व कॉलेजों में शिक्षकों की काफ़ी कमी है। हमने प्रयास किया, चौंतीस वर्षों बाद रोस्टर क्लियरेंस कर जेपीएससी को भेजा, लेकिन वहाँ भी अड़ंगा लगाने वाले कई बैठे हैं। कुछ समस्या क्रिएट कर मामले को लटकाने की कोशिश की गई। अभी अनुबंध आधारित कॉलेज पर शिक्षक पढ़ा रहे हैं। बहुत जल्द अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति कॉलेज व विश्वविद्यालय में होगी। मुर्मू सोमवार को सिद्धो कान्हो मुर्मू विश्वविद्यालय दुमका की ओर से देवघर कॉलेज में चल रहे द्वितीय युवा महोत्सव उत्कर्ष 2019 में बतौर मुख्य अतिथि बोल रही थी। समारोह में राज्यपाल द्रौपदी ने युवाओं से कहा कि पढ़ने के साथ एक्स्ट्रा करिकुलम पर ध्यान दे तथा स्वामी विवेकानंद की वाणी को आत्मसात करे। आज देश के पैंसठ फीसदी आबादी युवा हैं, इसलिए युवाओं से ढेर देश को ढेर सारी उम्मीदें हैं। ज़रूरत है कि उन्हें साधन व सही दिशा दिखाने की। फिर इन्होंने क्या कहा, बच्चे बेहतर कर रहे हैं खेलकूद में। कहा कि झारखंड के बच्चे खेलकूद में बेहतर कर रहे हैं। मैंने चांसलर ट्रॉफी शुरू किया है। किसी भी शिक्षा संस्थान में लेबोरेटरी, लाइब्रेरी सहित आधारभूत संरचना का होना जरूरी। कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाने वाले छात्र छात्राएं ट्रेनिंग लेते हैं। यह समय ट्रेनिंग का समय है, इसे जाया नहीं करे। और इन्होंने क्या कहा कि राज्यपाल ने कहा कि कुलपति हो या पदाधिकारी, उन्हें क्षेत्र के इतिहास की सभी जानकारी नहीं होती है। जनप्रतिनिधि यहाँ का इतिहास जाने। यह यूनिवर्सिटी कॉलेज आपका है, संस्थान में आपका कार्यक्रम को बेहतर बनाना आपका कर्तव्य है। क्षेत्र में होने वाले कार्यक्रम जनप्रतिनिधियों की भागीदारी होनी चाहिए। हर एक ब्लॉक डिग्री कॉलेज व महिला कॉलेज ज़्यादा खोलने की आवश्यकता। और इन्होंने और क्या कहा, रक्तदान के लिए कहा रक्त जाँच होगी तेईस जनवरी राज्य के सभी कॉलेजों में होगी रक्त जाँच। तो क्या है, हर एक इन्होंने कहा मेनली जो इसमें मेल फैक्टर है कि और एक चीज़ जो है कॉलेजों में दी जाएगी सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग। राज्यपाल ने कहा कि झारखंड के टॉपरों से मिलकर क्वालिटी एजुकेशन के लिए यूनिवर्सिटी व कॉलेज की समस्या को दूर करने का प्रयास करती हूँ। लेकिन लड़कियों कहती हैं सेल्फ डिफेंस के लिए मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग ये सिर्फ वीमेंस कॉलेज में ना होकर को एजुकेशन वाले कॉलेज में भी होना चाहिए। और क्या इन्होंने कहा कि इंटर यूनिवर्सिटी स्तर पर हो यूथ फेस्टिवल। यूथ फेस्टिवल क्या कहा उन्होंने कहा कि पास आउट होने के बाद सभी बच्चों के लिए रोज़गार संभव नहीं है। इस बात को ध्यान में रखते हुए फाइन आर्ट की पढ़ाई कॉलेजों में शुरू की गई। देवघर के बच्चों में टैलेंट कूट कूट कर भरी और उसे खुद सी सीखते हैं। ज़रूरत है कि उन्हें सही दिशा देने की। यूथ फेस्टिवल में हुनर दिखाते हैं। इंटर यूनिवर्सिटी स्तर पर भी यूथ फेस्टिवल का आयोजन किया जाए। तो मेन मुद्दा ये है कि बहुत जल्द है जो कि स्थायी शिक्षकों की नियुक्ति कॉलेज विश्वविद्यालय में होगी। रोस्टर के करके भेज दिया गया है, लेकिन फिर भी ये जेपीएससी में अड़ंगा लगा रहा है जेपीएससी। और जहाँ तक बात है कि JPSC Mains के एडमिट कार्ड की, तो वो उम्मीद है क्योंकि जिस तरह नज़दीक आ रहा और जिस तरह कोई भी सूचना अभी तक नहीं आई, तो उम्मीद है ज़्यादा चांस है कि अब बढ़ेगा। और थोड़ी बहुत जो संभावना अगर दस परसेंट कहें तो आज या कल में, लेकिन उसकी संभावना क्षीण होती जा रही। तो उम्मीद है कि फरवरी में होगा, लेकिन अगर फरवरी होगी तो इतनी जल्दी फिर सेंटर कहाँ से दे, सेंटर है जो कि जो जिला पदाधिकारी को जाता है रांची के जो जाएँगे वो कहाँ से तिरसठ सेंटर का तय करेंगे। तो उम्मीद है कि पंद्रह फरवरी के बाद या मार्च में हो सकती है परीक्षा मेंस की। तो सारे लोग क्योंकि यही कन्फ्यूजन है कि आखिर ये हो क्या रहा है कि अभी तक एडमिट कार्ड क्यों नहीं आया, तो इसका कारण यही है कि, कि हो सकता है डेट इसकी संभावना काफ़ी अब लग रही है, क्योंकि अब मात्र है जो कि आपको तेरह दिन बचे हैं और तेरह दिन में किस तरह पर, तो उम्मीद है कि ज़्यादा संभावना है कि डेट बढ़े ही। और तो आप लोग फिर भी तैयारी कर कर ढीला ना छोड़ें, ये सब में ना लगाएँ कि होगी नहीं, उम्मीद रखें कि होगी तो उससे तैयारी कम से कम चलती रहेगी। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।